Hey everyone, hello प्यारे बच्चों। तो we are going to solve questions from the book, the legendary book HC Verma. ठीक है, चैप्टर का नाम है बेटा dual nature of radiation and matter, जहां पे आपका आ जाता है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, जहां पे आपका आ जाता है you know dual nature, right, dual nature of matter as well, जिसको हम लोग बोलते हैं de broglie wavelength, राइट। तो आइए क्वेश्चंस उठाते हैं और एक एक करके सॉल्व करते जाते हैं। पहला क्वेश्चन देखो, Planck's constant has the same dimension as, Planck's constant की डायमेंशन किसके बराबर होगी? तो ऑप्शंस दिए गए हैं force into time, force into distance, force into speed, force into distance into time. ठीक है, तो देखिए प्लैंक्स कांस्टेंट की डायमेंशन अगर आपको विजुअलाइज करनी है तो आप कैसे करेंगे? देखो बेटा, जो अपना फॉर्मूला होता है de broglie wavelength का, वो होता है लैम्डा बराबर एच ओवर पी, राइट, बिल्कुल। तो एच यानी कि प्लैंक्स कांस्टेंट का डायमेंशन क्या हो जाएगा? Lambda multiplied by P, lambda multiplied by P, है ना। तो लैम्डा का तो हो गया मीटर, और पी यानी कि momentum, momentum is what? Mass into velocity. तो मास यानी कि केजी, वेलोसिटी यानी मीटर पर सेकेंड। अब वहां पे ऑप्शंस में फोर्स है, हर ऑप्शन में फोर्स है बेटा, आप देख सकते हैं हर एक ऑप्शन के अंदर आपको फोर्स लिखा हुआ है। तो कुछ भी करके हमें यहां पे फोर्स लाना पड़ेगा, राइट। अब बेटा फोर्स कैसे लेके आएंगे? तो फोर्स के लिए सेकंड से मल्टीप्लाई, सेकंड से डिवाइड कर दो, तो ये बन जाएगा आपका फोर्स का यूनिट, है ना, KG metre per second square. तो आपको मिल रहा है यहां पे फोर्स, है ना, this is force. एक सेकेंड, पेन चलना बंद हो गया, थोड़ा सा चार्ज कर लेते हैं। तो ये जो KG metre per second square है वो आपका हो गया फोर्स, है ना, मीटर हो गया डिस्टेंस और सेकेंड हो गया टाइम। तो आंसर आएगा force into distance into time. तो कौन सा वाला ऑप्शन है बच्चों? डी ऑप्शन आपका सही होना चाहिए, है ना, force into distance into time. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, देखिए, two photons having equal wavelength have equal linear momenta. देखो, एक हो सकता है इधर जा रहा है, एक हो सकता है इधर जा रहा है, दोनों का मोमेंटम का मान लो मैग्नीट्यूड सेम है तो वेवलेंथ सेम आ जाएगा, लेकिन मोमेंटा इक्वल नहीं हुआ क्योंकि एक राइट की तरफ है, एक लेफ्ट की तरफ है। तो momentum is a vector quantity, तो मोमेंटा इक्वल नहीं हुआ, तो पहला ऑप्शन गलत है। सबको चमका।
मान सकता हूं कि इक्वल वेवलेंथ है क्योंकि उनका मैग्नीट्यूड सेम है मोमेंटम का, लेकिन क्योंकि डायरेक्शन अलग अलग है, मान लो डायरेक्शन अलग अलग हो गई तो मोमेंटम तो इक्वल नहीं होगा। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है ना बेटा, वो होगा डी। डी होगा इसका करेक्ट आंसर। डी क्या कह रहा है? Equal linear momenta, linear momentum equal कर दो तो इक्वल वेवलेंथ मिलेगा। अकॉर्डिंग टू which formula? बस वही अपना वेवलेंथ बराबर एच डिवाइडेड बाई पी है ना। तो अगर लैम्डा इक्वल है, मतलब लीनियर मोमेंटम इक्वल है, पी इक्वल है, तो लैम्डा भी इक्वल होगा, वेवलेंथ भी इक्वल होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आइए थर्ड क्वेश्चन कह रहा है P and E denote linear momentum and energy of a photon. If the wavelength is decreased, both P and E increase. देखो एनर्जी ऑफ फोटॉन होता है एच सी बाई लैम्डा और मोमेंटम ऑफ फोटॉन होता है एच अपॉन लैम्डा। वेवलेंथ को डिक्रीज करना है, वेवलेंथ डिक्रीज करेंगे तो P भी बढ़ेगा, है ना, और वेवलेंथ को डिक्रीज करेंगे तो E भी बढ़ेगा। मतलब both P and E increase is the correct answer. A is the correct answer. ठीक है, A is the correct answer. ठीक है बेटा, चलिए चौथा question, NR NB respectively the number of photons emitted by red bulb and blue bulb of equal power in given time, है ना। तो देखो बेटा, नंबर ऑफ फोटॉन्स का फॉर्मूला होता है power upon energy of photon. Energy को क्या लिख सकते हैं हम लोग? एच सी बाई लैम्डा। तो नीचे आ जाएगा एच सी, लैम्डा चला जाएगा ऊपर, यानी नंबर ऑफ फोटॉन का फॉर्मूला है P lambda by H C. अब बताइए रेड का वेवलेंथ ज्यादा होता है कि ब्लू का वेवलेंथ ज्यादा होता है? रेड का वेवलेंथ ज्यादा होता है। तो अगर रेड का वेवलेंथ ज्यादा होता है तो रेड का नंबर ऑफ फोटॉन भी तो ज्यादा होगा। यस, तो वेवलेंथ मोर तो number of photon also more, तो रेड मोर देन ब्लू। ठीक है, रेड का वेवलेंथ ज्यादा तो नंबर ऑफ फोटॉन्स भी रेड का ज्यादा। ठीक है बेटा, चलिए इक्वेशन E बराबर पीसी, बेटा ये आपको पता होगा फोटॉन के लिए है ये, है ना, इलेक्ट्रॉन के लिए नहीं है, फोटॉन के लिए है, क्योंकि फोटॉन का रेस्ट मास डिफाइंड नहीं होता है, इसीलिए एनर्जी को हाफ एम वी स्क्वायर नहीं लिख सकते, मोमेंटम को एम इंटू we नहीं लिख सकते, तो E बराबर पी सी फोटॉन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो आपका आंसर सी आ जाएगा। ठीक है बेटा, चलिए Work function of a metal is H nu naught, light की फ्रीक्वेंसी है न्यू, तो फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट बड़ा होना चाहिए न्यू नॉट से, तभी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होगा। तो ए ऑप्शन सही है, nu greater than equal to nu naught. लेकिन वेवलेंथ छोटा होना चाहिए। तो अगर आप सातवां क्वेश्चन देखेंगे तो यहाँ पे वेवलेंथ की बात करी जा रही है, तो वेवलेंथ छोटा ढूंढ लो, छोटा, सी ऑप्शन है ना। वेवलेंथ जो है बेटा वो छोटा ढूंढ लो, छोटा wavelength than lambda naught, less than equal to लगाते हैं लिमिटिंग कंडीशन के लिए, ठीक है। तो less than equal to lambda naught हो जाएगा वेवलेंथ आपका, तो that is the answer C, ठीक है। चलिए आइए आठवां क्वेश्चन देखते हैं बेटा। When a stopping potential is applied in an experiment on photoelectric effect, no photocurrent is observed. बिल्कुल सही बात है, आप स्टॉपिंग पोटेंशियल लगा दो, आपको फोटो करंट देखने को नहीं मिलता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स वापस लौट जाते हैं टारगेट प्लेट पे। तो आंसर क्या होगा? Photo electrons are emitted but are reabsorbed by the emitter plate. Emitter plate पे रीएब्जॉर्ब हो जाते हैं, आगे तो जाते हैं बट फिर वापस उसी में रीअब्जॉर्ब हो जाते हैं, ठीक है। If the frequency of light in photoelectric experiment is doubled, stopping potential will be, या फिर kinetic energy will be more than double, ठीक है, more than double is the answer बेटा। <coughs> सॉरी, अगर आप इसको समझना चाहते हो तो ऐसे समझो आप, देखो मैं आपको समझाता हूं मोर देन डबल कैसे होता है, समझो आप इसको, है ना। एक प्लेट ले लो, सेम प्लेट है दोनों जगह मान लो, ठीक है बेटा। मान लो यहां से एनर्जी गिर रही है कुछ टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ओके, या चलो थोड़ा बड़ा वैल्यू ले लेते हैं, मान लो five electron volt, okay. Work function है बेटा टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो बताओ काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम कितना हो जाएगा या फिर स्टॉपिंग पोटेंशियल कितना हो जाएगा? फाइव माइनस टू, है ना, तो that will be three electron volt, stopping potential will be three volt. अब बोला गया कि लाइट की फ्रीक्वेंसी को डबल कर दो, फ्रीक्वेंसी को डबल करोगे तो ये एनर्जी डबल हो जाएगी क्या? हाँ, ये हो जाएगी ten electron volt. Work function तो सेम रहेगा टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब देखो काइनेटिक एनर्जी कितनी आ रही है, टेन माइनस टू यानी कि एट इलेक्ट्रॉन वोल्ट। डबल हुआ या ज्यादा हुआ डबल से? काइनेटिक एनर्जी या फिर स्टॉपिंग पोटेंशियल डबल से ज्यादा हो गया, तीन दूनी छह, छह से ज्यादा आ रहा है, एट आ रहा है, है ना। तो अगर फ्रीक्वेंसी को मैं डबल कर रहा हूं, देख रहे हो इसको मैंने डबल किया है, एनर्जी ऑफ लाइट को मैंने डबल किया है, तो kinetic energy more than double हो रही है, ठीक है। तो more than double is the correct answer बेटा, डन। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number ten.
फ्रीक्वेंसी और इंटेंसिटी बोथ आर डबल्ड। तो देखो होगा क्या, <clears throat> इंटेंसिटी को आप डबल करोगे तो सैचुरेशन करंट डबल हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी को आप डबल करोगे तो स्टॉपिंग पोटेंशियल यानी कि kinetic energy more than double हो जाएगा। अब देखते हैं क्या क्या लिखा है, ठीक है। लिखा है saturation photo current remains same, गलत बात, सैचुरेशन फोटो करंट डबल होगा बिकॉज इंटेंसिटी डबल की गई है, है ना, तो saturation photo current will be doubled. दूसरा है maximum kinetic energy will be doubled, गलत बात, मोर देन डबल, अभी अभी देखा था फ्रीक्वेंसी डबल करने से maximum kinetic energy more than double होता है, तो दोनों ही गलत हैं, तो D is the correct answer, A and B are false, ठीक है। चलो अगला question, question number 11, point source of light is used in a photoelectric effect. If the source is moved farther from the emitting plate, stopping potential, stopping potential को दूरी से कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि स्टॉपिंग पोटेंशियल डिपेंड करता है बेटा फ्रीक्वेंसी पे। तो चाहे आप दूर ले जाएं चाहे आप पास ले जाएं, सोर्स को चाहे आप दूर ले जाएं चाहे सोर्स को आप पास ले जाएं, स्टॉपिंग पोटेंशियल को फर्क नहीं पड़ेगा। हमेशा याद रखिएगा स्टॉपिंग पोटेंशियल को फर्क पड़ता है ओनली फ्रीक्वेंसी से। तो दूर से फेंको लाइट या पास से फेंको लाइट, फ्रीक्वेंसी तो वही रहेगी ना, और फ्रीक्वेंसी वही रहेगी तो स्टॉपिंग पोटेंशियल भी वही रहेगा, रिमेन्स कांस्टेंट, ठीक है, रिमेन्स कांस्टेंट। चलो <clears throat> क्वेश्चन नंबर 12 पे आ जाओ। Point source causes photoelectric effect from a small plate. Which of the following curves may represent saturation photocurrent as a function of distance? Saturation photocurrent को डिस्टेंस से फर्क पड़ेगा, क्यों सर? क्योंकि saturation photocurrent depends on intensity. Intensity is 1 upon d square के प्रोपोर्शनल। तो अगर d बढ़ाते जाओगे तो इंटेंसिटी कम होती जाएगी, तो सैचुरेशन करंट भी कम होता जाएगा, और 1 अपॉन डी स्क्वायर का जो ग्राफ बनेगा वो ये वाला बनेगा, d वाला, ठीक है, ये d वाला ग्राफ बनेगा डिक्रीजिंग। तो सीखने वाली बात यह है कि क्वेश्चन नंबर 11 में पूछा गया था कि डिस्टेंस बढ़ाएंगे तो स्टॉपिंग पोटेंशियल का क्या होगा, कुछ नहीं होगा, इसको फर्क नहीं पड़ता है डिस्टेंस से, है ना। लेकिन क्वेश्चन नंबर 12 में पूछा गया सैचुरेशन फोटो करंट का क्या होगा, इसको फर्क पड़ता है इंटेंसिटी से, इसको फर्क पड़ता है डिस्टेंस से, है ना, तो डिस्टेंस से ये चेंज होगा, ठीक है बेटा।
चलिए, a non monochromatic light is used in experiment on photoelectric effect. The stopping potential is related to mean wavelength, shortest wavelength, है ना। स्टॉपिंग पोटेंशियल किससे रिलेटेड है? शॉर्टेस्ट वेवलेंथ से रिलेटेड है, ठीक है। तो C is the correct answer बेटा, शॉर्टेस्ट वेवलेंथ से रिलेटेड होता है, ठीक है। एक प्रोटॉन एक electron accelerated by same potential, lambda E lambda P denote de Broglie wavelength of electron and proton. तो बताना है कौन बड़ा होगा कौन छोटा होगा, है ना। देखो मैं आपको सॉल्व करके देता हूं अभी। एक इलेक्ट्रॉन है और एक प्रोटॉन है, राइट। पोटेंशियल सेम है बेटा दोनों का, पोटेंशियल जो है वो सेम है दोनों का। तो de Broglie wavelength is given by h by P, P को लिख सकते हैं root two m kinetic energy, kinetic energy को लिख सकते हैं चार्ज इनटू पोटेंशियल, क्योंकि पोटेंशियल सेम है तो चार्ज इनटू पोटेंशियल लिखना जरूरी है। अब देखिए बहुत सिंपल सी बात है, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन है ना, तो दोनों का चार्ज सेम हो गया, पोटेंशियल भी सेम हो गया, डिपेंड कर रहा है सिर्फ मास पे, सिर्फ मास पे। तो अगर मास कम तो वेवलेंथ ज्यादा, तो किसका मास कम? इलेक्ट्रॉन का। इलेक्ट्रॉन का मास कम, तो इलेक्ट्रॉन का मास कम, इलेक्ट्रॉन का वेवलेंथ ज्यादा, तो आपका आंसर आ जाएगा इलेक्ट्रॉन का वेवलेंथ ज्यादा। कौन सा ऑप्शन है भाई? सी, है ना, बिल्कुल C is the correct answer. Electron का वेवलेंथ ज्यादा, <clears throat> मास कम है, वेवलेंथ ज्यादा। तो ये थे कुछ बढ़िया कंसेप्चुअल सवाल from book of HC Verma, जहां पे हमने आपको सॉल्व करा दिया डुअल नेचर के 14 क्वेश्चंस, और I hope आपको बढ़िया वाली फील आ गई होगी, है ना। और ऐसे सेशंस के लिए मेरे को कमेंट में जरूर बताइएगा बेटा, तो मैं और भी ऐसे सेशंस बनाऊंगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.